हेलो फ्रेंड्स, आज के हमारे हेल्थ टॉक के लिए हमने रिसेंटली बढ़ने वाले हेल्थ इशू को ही चुना है, जो कि ऑफ कोर्स आप समझ ही सकते हैं covid19 के बढ़ते हुए केसेस हैं। और इन बढ़ते हुए केसेस का कारण सबसे पहले जो है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं वो है omicron का नया वेरिएंट, जिसको कि X, XBB.1.16 नाम दिया गया है। तो ये वेरिएंट जो है सबसे पहले फरवरी में पुणे में डिटेक्ट किया गया था। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि ये वाय-, ये वेरिएंट भी जो है पहले के वेरिएंट की तरह ही हाईली ट्रांसमिसिबल है कि, कि ये एक से दूसरे व्यक्ति में बहुत ज़्यादा फैल रहा है। वो अलग बात है कि ये कितना डेंजरस है, कितना आपकी हेल्थ को नुकसान पहुंचा रहा है, क्योंकि इसकी ट्रांसमिसिबिलिटी ज़्यादा है तो इसके लिए जो है हमें इससे सावधान रहने की ज़रूरत है और इससे जो है किसी को पैनिक में आने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, इसके लिए जो है, अ, सावधानी अगर हम शुरू से ही बरतना शुरू करेंगे तो आगे जा कर के कोई भी पहले जैसा, अ, जो सिचुएशन है वो नहीं खड़ा होगा। इसी के बारे में हमने आज बात करनी है। तो फ्रेंड्स, अ, सबसे पहले इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ ये पर है, ये है कि हमें इसके सिम्टम्स की जानकारी हो जाए, क्योंकि, अ, अ, कोई भी इस तरीके की जो पेंडेमिक सिचुएशन होती है वहाँ जब तक आपको, अ, चीज़ों की जो है छोटी-छोटी जानकारी नहीं होती है तो आप सिर्फ जो है ख़बरों पर या एक दूसरे से बातें सुनकर, अ, या तो जो है आप मिसगाइड होते हैं या फिर जो है बहुत ज़्यादा जो है पैनिक स्टेट में आ जाते हैं। तो, अ, वैसा नहीं करना है, सिर्फ हमने जो है कलेक्टिव जानकारी हमारे पास होनी चाहिए ताकि जो है हम अपना और अपने परिवार वालों को, अ, ऐसी जो है किसी भी, अ, ख़राब होने वाली सिचुएशन से बचा सकें। तो फ्रेंड्स, इसके सिम्टम्स जो हैं काफ़ी, अ, हद तक जो हैं omicron के सिम्टम्स से ही मिलते हैं। तो मेनली जो है इसमें आपको बहुत तेज़ बुखार आता है जो 2 से 3 दिन तक चलता है। इसके बाद कफ एंड कोल्ड इसमें जो है, अ, बना रहता है, आपका गला ख़राब हो सकता है और जैसे जैसे आपका बुखार कम होगा आपका बॉडी पेन जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको फील होगा, सिर में तेज़ दर्द हो सकता है और आपको जो है पेट में भी डिस्कम्फर्ट की समस्या जो है इसमें, अ, रह सकती है। इसके बाद फ्रेंड्स, अ, जो अभी तक जितने भी पेशेंट, अ, इस प्रॉब्लम के देखे गए हैं उनमें जो बहुत कॉमन सिम्टम हमने पिछले टाइम पे देखा है को-, कि आपको जो है, अ, टेस्ट, अ, और जो है स्मेल इसमें जो है कोविड में ख़त्म हो जाती थी, वो सिम्टम अभी तक यहाँ किसी पेशेंट में नहीं देखा गया है। तो वो एक अच्छी बात है कि, अ, पहले के सिम्टम से ये सिम्टम कम है, लेकिन हाँ बुखार, कफ एंड कोल्ड की समस्या जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो इसलिए जो है सावधानी बरतने की ज़रूरत काफ़ी ज़्यादा है। तो ये भी देखना ज़रूरी है कि किन लोगों को इसको होने का ख़तरा ज़्यादा रहता है। जैसे कि मैंने कहा कि इसकी ट्रांसमिसिबिलिटी ज़्यादा है तो ऑफ कोर्स किसी को भी हो सकता है, लेकिन फिर भी जो लोग इसके लिए ज़्यादा प्रोन हो सकते हैं वो हैं बच्चे, क्योंकि बच्चे बहुत जल्दी कोई भी इन्फेक्शन ग्रैब करते हैं। और ऐसे ही जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं, उनको जो है बहुत जल्दी ये इन्फेक्शन जो है कैच होता है। इसके अलावा जो कोमॉर्बिड पेशेंट्स हैं, मतलब जिन जिनको जो है कुछ हेल्थ डिजीज़ की वजह से जिनकी इम्यूनिटी डाउन हो जाती है, जैसे कि किसी को जो है हार्ट डिजीज़ है या कोई क्रॉनिक लंग डिजीज़ चल रही है या फिर डायबिटिक या कैंसर पेशेंट्स जो होते हैं, उनको जो है बहुत जल्दी ये इस तरीके का इन्फेक्शन जो है ग्रैब करता है। तो आप ज़रूर जो है इसका ध्यान रखेंगे कि जो ज़्यादा रिस्क कंटेन करने वाले जो लोग हैं वो जो हैं सावधानी का ध्यान मैक्सिमम रखें इसमें, ताकि जो है वो किसी भी तरीके से इससे पॉजिटिव ना हो पाएँ। इसके बाद फ्रेंड्स, जो हमने इसके लिए अब क्या करना है, हम अपने आप को कैसे बचाएं, ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो इसके लिए भी जो है जो प्रोटेक्शन है, जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं, वो पहले जैसे ही रहेंगे कि आपने जो है कोशिश करना है कि आप बहुत क्राउडेड प्लेसेस में ना जाएं। अगर आपको जाना ही पड़ता है तो आप मास्क का इस्तेमाल करें। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिन लोगों का वैक्सीन पेंडिंग रहा हुआ है अब तक, वो ज़रूर अपने वैक्सीन शॉट कंप्लीट कर लें, क्योंकि जो है वैक्सीन भी जो है इसका अल्टीमेट उपाय है कि आप अपने आप को इस इन्फेक्शन के लिए जो है इम्यून बना सकते हैं कि आपको अगर वैसे तो होगा नहीं और अगर हो भी जाता है तो आपको किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट या कॉम्प्लिकेशन, सीरियस सिचुएशन जो है इसकी वजह से फेस नहीं करना पड़ेगी। इसके बाद एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड्स की हमने देखा कि लोग जो हैं इन चीज़ों जैसे काफ़ी समय से हम देखते चले आ रहे हैं कि लोग सेल्फ़ मेडिकेशन में बहुत ज़्यादा जा, जाने लगे हैं कि खुद से ही दवाई खा लेते हैं, कुछ भी खा लेते हैं, कहीं से भी कुछ भी सुना तो कर लेते हैं। तो वैसा नहीं करना है, क्योंकि जब इसके सिम्टम की आपको हमने जानकारी दे दी है तो आप जो हैं बिल्कुल अपने डॉक्टर की कंसल्टेशन के साथ ही इसके लिए कुछ भी दवाई लें, क्योंकि इसके सिम्टम्स माइल्ड हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मेडिकेशन से ज़्यादा जो है प्रिवेंटिव मेजर्स पे ध्यान देने की ज़रूरत है। जो इसके लिए जो है कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं, अगर आप वो करेंगे तो आप बहुत जल्दी रिकवर कर जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा दवाइयाँ या कुछ भी जो है इसमें लेना शुरू कर दें। तो आइए देखते हैं इसके लिए आप जो है किस प्रकार से अपना ध्यान रख सकते हैं।
तो जैसे मैंने कहा कि अभी की जो केसेस हैं वो बहुत जो है माइल्ड सिम्टम वाले हैं और जो है इसमें जो केयर है वो भी इसी प्रकार से रहेगी कि आपको सबसे इम्पॉर्टेंटली खुद को इसमें आइसोलेट कर लेना है। आप अपने फैमिली से जो है थोड़ा अलग हो जाएं ताकि जो है दूसरे लोग ये इन्फेक्शन कैच नहीं करें। सेकेंडली जो है अपने अपने आप को हाइड्रेटेड रखना है, मतलब कि आप जो है अपना वाटर इंटेक बढ़ा दीजिए, आप कोकोनट वाटर ले सकते हैं, आप ग्लूकोज़ ले सकते हैं और जो है अपने कंप्लीट इसमें रेस्ट करना सबसे इम्पॉर्टेंट है। तो आप जो है अच्छे से रेस्ट करें। और जहाँ तक जो है दवा की बात है तो आप अगर फीवर है या बॉडी पेन है उसके लिए सिंपली आप पैरासीटामोल का प्रयोग कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो है आप आपको इसमें जो है रेस्ट ही सबसे बेस्ट मेडिसिन बताए गए हैं। और इम्पॉर्टेंटली फ्रेंड्स इसमें एंटीबायोटिक्स या एंटीवायरल्स का कोई रोल नहीं है, तो आप बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के इसमें किसी भी प्रकार की कोई ऐसी एंटीबायोटिक या एंटीवायरल्स का प्रयोग करने से खुद को बचाएं। तो जो भी ट्रीटमेंट दिया जाता है वो पेशेंट की कंडीशन अगर बहुत सीरियस होती है तभी जो है कोई एंटीवायरल ट्रीटमेंट दिया जाता है। अदरवाइज़ जो है मेनली आपने अपनी इम्यूनिटी पे कंसंट्रेट करना है। हाँ, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आप कुछ हर्बल फार्मूलाज इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उन हर्बल फार्मूलाज के लिए सिंपली जो है आप अपने घर में ही अवेलेबल कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो वो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में काफ़ी हेल्प करेंगी। जैसे कि आप जो हैं आपके घर में हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं। हल्दी आपका इम्यूनिटी भी बढ़ाएगी, आपका बॉडी पेन भी कम करेगी और जो है आपके फीवर में भी जो है आपको आराम दिलाएगी, आपके कफ एंड कोल्ड में भी आपको आराम दिलाएगी। तो आप ज़रूर जो है हल्दी का प्रयोग इसमें करेंगे। इम्पॉर्टेंटली आपका अगर गला ख़राब है तो आप हल्दी की गार्गल भी कर सकते हैं। सेकेंडली आप गिलोय का प्रयोग कर सकते हैं। गिलोय के बारे में मोस्टली लोगों को जानकारी है, फिर भी जो है मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगी कि गिलोय इस सीज़न में जो है अगर आपको ताज़ी गिलोय मिलती है तो आप प्रेफर करें कि आप गिलोय का रस लें। अदरवाइज़ आप काढ़ा ले सकते हैं गिलोय का पानी में बॉईल करके। और अगर दोनों में से कुछ भी चीज़ आपको अवेलेबल नहीं है तो सिंपली आप जो हैं गिलोय की गोलियां अवेलेबल हैं वो आप लेना स्टार्ट कर सकते हैं। एक एक गोली सुबह शाम आप लीजिए और उससे आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और आपका फीवर से भी आपको रिकवर करने के लिए इसमें काफ़ी हेल्प हो जाएगी। इसके अलावा अननेसेसरी मेडिसिन लेने से आप बचें। हाँ, आपके घर की जैसे कि मैंने टर्मरिक की बात की, आप दालचीनी का प्रयोग कर सकते हैं। दालचीनी को आप अपने चाय या दूध में बॉयल कर सकते हैं, वो भी आपके जो है लंग्स को काफ़ी सपोर्ट करेगी। तो आप दालचीनी का प्रयोग इसमें कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको बहुत ज़्यादा मेडिसिन की तरफ इसमें भागने की ज़रूरत नहीं है। किसी को अगर ज़्यादा कंजेशन लगती है तो आप स्टीम ले सकते हैं। स्टीम लेने के लिए आप जो है यूकेलिप्टस, जिसको आम भाषा में हम सफ़ेदा कहते हैं, तो आप जो है सफ़ेदे के पत्तों की भाप ले सकते हैं, वो आपकी कंजेशन को खोलने के लिए हेल्प करेगी। तो ये कुछ जो है होम रेमेडीज़ आप इसमें इस्तेमाल करके अपना इम्यूनिटी भी बढ़ा सकते हैं और जो है इस प्रॉब्लम से अच्छे से रिकवर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऑल इन ऑल हम यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि इसको जो है इस इन्फेक्शन को जो है आम जो और कोई भी रेस्पिरेटरी वायरसेस की तरह ही जो है आपने इसको लेना है, क्योंकि ये वायरस भी एनवायरनमेंट में फ्लोट करता रहता है और टाइम टू टाइम जो है इन्फेक्शन कॉज कर रहा है। इसलिए आपको ये चीज़ एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है कि इसका जो है परमानेंट सॉल्यूशन बहुत जल्दी नहीं आएगा और टाइमली इसकी इस तरीके की स्पाइक्स जो हैं, इस तरीके की म्यूटेटिव जो वेरिएंट्स हैं आपको देखने को मिलते रहेंगे। तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर जो है वो हमने ज़रूर निभानी है और उसके लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ये हैं कि हमने सभी प्रिवेंटिव मेजर्स का ध्यान रखना है, जैसे कि भीड़ में ना जाएं, मास्क पहनें, हैंड्स को वॉश करें, कफिंग और स्नीजिंग के जो प्रॉपर एटिक्वेट्स बताए गए हैं उनको फॉलो करें, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने पे ध्यान दें और उसके लिए जो है जैसे कि मैंने कुछ हर्ब्स बताई आप उनका प्रयोग कर सकते हैं और आप जो है प्राणायाम की हेल्प लीजिए, क्योंकि जितना आप जो है अपने लंग्स को, अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे उतना ही आप इस प्रकार के रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से अपने आप को बचा पाएंगे। तो फ्रेंड्स, कोई पैनिक में आने की ज़रूरत नहीं है किसी को कि कोविड के केसेस फिर से बढ़ रहे हैं। यहाँ पे हमने सिर्फ अपना ख्याल रखना है और अपना ख्याल रखने के लिए भी हमने बहुत सेंसिबल चीज़ें करनी हैं। तो आप ये सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए ख़ुद को और अपने परिवार को स्वस्थ बनाएं, अपनी सेहत का ध्यान रखें। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.